हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं द्रगेश आश्वाल श्रागत है आपका हमारी चैनल इलेनी भी द्रगेश पर आज हम लोग सोर्मेंडल का भाग दो पढ़ेंगे और हम लोग विश्व भुगोल पढ़ें यह पुरी तरस NCRT पैटन पर है तो कि आपको भी पता है कि हम NCRT पैटन इप पढ़ाने विश्वास रखते हैं तो शामान दन के स्रीज में आज हम लोग NCRT का जो जिवरॉफी का था वो सक्षन नमबर टू माने पार्ट तू अर्था सोर्मंडल का भाग दो पढ़ेंगे इस भाग दो में हमने पहले जाना शुन जैंटा ग्रह क्या है उपग्रह क्या है स्थ ग्रिष्ण कहते हैं प्राकाति उपगरह क्या है इन ने सभी तत्थ्यों के बारे में एक क्रमवार चर्चा किया था जो कि NCRT के BOOKो में NCRT के TAPो में चुझा किया था वे किन आप हम लोग उसके ठीक आगे बढ़ेंगे और उससे अनित तत्यों को एक एक करके चर्चाम करेंगे तो जो सबसे पहला टापिक हमें पढ़ना है उसका नाम है शूरे जिसे आप कहते हैं शन यह सूरे इसी को हमें पढ़ना है सूरे को तो सभी लोग फटा-फट हेडिंग बना लेंगे और अपनी कॉपी कलम लेकर 267 पर WhatsApp करके online class के बारे में जानकारी ले सकते हैं हम क्लास शुरू करें इस पहले आप लोग टेलिग्राम पे जूड़े रही हैगा दुरगेश सर्च करकर इलेनी बीदुरगेश से Facebook पेज Instagram ट्विटर सभी लेनी बीदुरगेश है चलिए अब हम बढ़ते हैं शूरे की तर सूर के हमारा एक प्रकार का तारा है और आपको भी हमने पहले से बता दिया कि सूर जो है अपने अक्ष पर पूरुसे पश्चिम की तरफ सूर क्या करता है चक्कर लगाता है या घूमता है यह 25 दिनों में धुरुवी भात पर 35 दिनों में एक घोड़न पून करता है सूर आपने अक्ष पर 7 अंस का कौंड बेनाता है तो सूर कुम खोखला करते हैं हमारी पिधिवीश में 13 लाग शमा सकती है और सूर में देखा जाए तो सूर में प्रतिवर्स 12 तारा मंडलों से 12 तारा मंडलों से होकर गुजरता है फिर यहां पर आप आप एक चीज़ देखेंगे कि प्रतेकमा सूर एक रासी से दूसरी रासी मे संक्रमन करता है इसे हम संक्रांती कहते हैं इसे क्या कहते हैं शंक्रांती के नाम से जानते हैं अभी बहुत साथ आपको लिखवाते चलेंगे वैसे जानते रहेगा जब शूर मकर रासीं प्रवेस करता है उसे मकर संक्रांती कहते हैं और आपको जानकर पता भी होगा मैंने सुरवात में बताया था कि जो सूर है यह गैसों का एक तरह से गोला है एक गैसी गोला है इसमें हैड्रोजन दिखा जाए तो जो हैड्रोजन है वह 71% है है यहापे हैड्रोजन है ह्एड्रोजन और यह अपका ह一定要 हो गया है सूर की जो वर्तमान आयू हैँ अब सूर की शहीत आतर अजएंड़ यह जाए जर्टं़ के सब से नस्दीक का सबसे पास का एक डाहे सूर मोटफित सफब्राइग क के दाणक धराफ दशाु आलतल को थीनस प्रवात अगया है कौन कौन पहला तो कोड भी क्रण इसं ऐसी मेख़ला इन सुपन इस दुमें तीन भागों में इसे जबकि की सूर के ऊपर अगर देखेंगे ऐगा नित्स्रीशें कोण या कहते हैं यहां पर की कोई Spec कोई सूर की आंतरिक सरच न ऑपने शूर की आंतरिक सरच न इसमें पहला लिखेगा कोर केंद्री भाग होता है कैसा यहां पर शूर का सबसे केंद्री भाग होता है जिसका ताप मान एक दस मलोव पांच गुड़े दस घाते सत्तर डिग्री शल्सियस होता है इस पर परमाणू का विभाजन जो होता है इलेक्ट्रोन यहों नाभिकों में सो हो जाता है जिसे प्लाजमा का निर्माण हो जाता है और यहाँ पर नाभिकी शल्यन शूर के केंद्र पर नाभिकी शल्यन होता है जिससे उर्जा प्राप्त होता है यहीं पर नाभिकी शल्यन होता है क्या होता है नाभिकी शल्यन की प्रक्रिया होती है जिससे शूर के पास क्या होती है उसमा आती है उर्जा आती है मतलब हेड प्रॉपिक हम लोगों ने पड़ा वाप के लिए महत्तपुड था तो यहां समने देखा केंद्रक या कोर का काम क्या है तो यहां पे जो होता है यह सूर का केंद्री भाग होता है इसका जो ताप पाने तो पांस गोले दस गादे सतर सेल्सियस होता है फिर यहां पे प्लाजम का सुरोत जो है वो केंद्र है इसकी स्कीन सॉट ले लिजेगा यहां तेगर आपके कॉंसेप्ट या केलियर होगा यह बात आपको समझ में आ गई हो आगे हम देखेंगे तो आगे हमें और कुछ जानने को पढ़ने को मिलेगा चली देखते हैं क्या है इसके बाद अगला है यहैं विक्रण छेत्र अगला को क्या मिलता हम विक्रण छेत्र चुबि कल छेत्र है इसे रिक्रण मेखला क्रोड कोET को चार ओर से देखतेविक선 क्रोड जो आपक पीया अप्याली लाइन को द डाके है इस मेखला की कि चोड़ाई 3,82,000 km 3,00,000 है कि यह किल मीटर है ठीक है है इसकी चोड़ाई है ब्रीट जो है वह इतनी है पिर क्रोड में जो उत्पन उर्जा वहाग फोटान या पर जो उर्जा वहाग है है वह क्या है आपका वह आपका फोटान है वो कि आपका फोटान है वह आपका क्या मोटान एक सतथा गामा कीरेडे से होकर बुजर्टी है कहां से यहां से होकर यह सथा गामा केड़े फिर अगला आपका यहां से स्किंस और चाह तो ले लीज़ेगा आप लोग जो भी साथी लाइब देख रहे हैं क्योंकि से रिश करने जा रहे हैं फिर आगे देखेंगे एक लाष्ट बसता है कंज प्रश्गीली इसाथमया आपको क्या क्या पड़ना है असान में यह विकण मेखला को घयरे लाए हैं अ Anders barrel pł और three-neur lakh km है और यह समवनी मेХ प्कला तीसरे अस्तर का निरमार करते हैं कि पर चोटी कोश्का निरमित इस मेवं करते हैं यहीं से बाहर निकलती कहां से श्रमाहंच चेत्र से उर्जा बाहर निकलती है तुम उमीद करता हूं यहां से आपको जो समस्या थी जो प्रशन थे वह आप लोग को धीरे-द्रे समझ मारा होगा धीरे-द्रे क्लियर हो रहा होगा कॉंसेप्ट आएए अब हम लोग कुछ और तत्य पढ़ेंगे सूर के धरातल को उपर तीन प्रकार के मंडल पाये जाते हैं जैसके स्कीन सॉट ले लिजेगा और टेलीग्राम पे आप सभी जो भी लाइब देख रहे हैं वह दुर्गेश सर्च करके दुर्गेश सर्च करके इलनी पर एक इसमें आता है प्रकास मंडल तो प्रकास मंडल देख रहे हैं कहाँ प्रकास मंडल जिसे हम फोटो स्पेयर कहते हैं देखिए फोटो स्पेयर इसे हम प्रकास मंडल कहते हैं मने सूर के धरातल को उपर तीन मंडल है एक है आपका फोटो स्पेयर क्या है फोटो स्पेयर दूसरा आपका है वान मंदल दूसरा क्या है वान मंदल जिसे आप कोड मेर कहते हैं क्या कहते हैं कोड दूसरा हो गया ये सपर प हँआ तीसरा जॉड़ा । वो कोरोना क्या है आपका वो है कोरोना क्या है आपका कोरोना तो यहां पर देख रहोंगे यह सभी कर्के देखते हैं आप लोग को यह बात है यह सारे आ रहा होगा एक कोई दिक्कत आपको फिर भी ताप पूसकते हैं कमेंड करके जो लोग भी लाइब देख रहे हैं जली एक सकर के पड़ते हैं पहले लोग तो देखना है प्रकास मंडल के बारे में थोड़ी बहुत हम्हें चीजों को आप लोगों को पढ़ना और यहां पर जहांना होगा तो जो हमारा प्रकास मंदल एक मनटुकेगा तोड़ा सा यहिश कर दिया जय जाए एक मुझटूकेगा प्रकास मंडल के नाम से जानते हैं जो श्रमवनी मेखला है जो श्रमवनी मेखला इसका जो तापमान होता है एक करके लिखते चलिएगा वह अच्छा डिग्री सल्सियस होता है प्रकास कहीं रंगों से बना है जिसमें से कुछ रंग प्रकास मंडल दौरा अस्वसित कर लेता है प्रकास जो है कई रंगों से मिलकर बना है लेकिन ये फोटो स्पेर जो है ये प्रकास मंडल कुछ रंग को असोसित कर लेता है जहां जहां प्रकास मंडल द्वारा रंगों को असोसन होता है वहां काली रिखाए दिखा देती है वहां पर क्या दिखाए देती है काली-काली र वान हाफर कहते हैं लेख लिजएगा जो काली रिखाएं होती है उन्हें फ्राण हाफर कहते हैं और सौर कलंग इस मंदल में पाया जाते हैं यहीं पर क्या पाया जाते हैं सौर कलंग इस मंडल मर पाया जाते हैं और प्रकास मंडल के सूर के धरातल निकर्तम कुछ सो किलोमेटर में वाई मंडल भी पाया जाता है तो यहां पर हमने देखा कि इसे फोटोश्पेयर कहते हैं इसे प्रकास मंडल कहते हैं इसका जो तापमान होता है 6 डिग्री सलसियस हो सब्धों को होता है वह पोटो स्प्वेर दोरा सो कर लिया जाता है ठीक है और नविंतम जो सोध हुआ है उसके अनुसार सवर कलंक की उपस्तिती पित्वी पर जलवायू की दसा को बहुत हत्तक सपराइद करती है जेट इस्ट्रीम हवा को बढ़ेद करती है मुझे तो इस प इसका उलेक आपको नहीं मिलता इसलिए इस सभी तत्यों को आप लोग को अच्छे से पढ़ते रहना चाहिए युक्व जब आप लोग को डियना है और जाव आप लोग को सब कुछ भेतर तरिकेश करना है तो इन बातों को आप सभी को जानते रहना है, fork- Verma Kking yaptहूं करें कि pros hofer क्या है दीए जो サ faith where वह झालि रख़ाए जहां पर आत दीखाई देने लगती है । शुवा प्रकास का मंडल रोरा आओ करने के बाद प्रकास का काली रखाए दिखाए देती है उन Standards के नाम से जाना जाता है अब यहां से हम लोग आगे देखेंगे अगला जो आपका है उसे कहते है वार्ड मंदल क्या करो filming जबू से कहते हैं ज्या कुने सीन्म आप यई रहे लगें आते हैं इसकी उपर वाले यहां की आख देगा तब मर्मडल्य सी कहते है जुन मिशे कहते हैं वर्ड मंदल वैट रुकेगा वर्ड यह मंदल की बात करें तो जो यह वर्ड मंदल होता है यह क्या है यह शूर का वाई मंदल यह यह किसका वाई मंदल है शूर कवाई मंडल है और यह प्रकाश मंडल की ऊपर ये हैं जो प्रकास मंडल है यह indigenous मंडल देख रहे हैं, इस प्रकास मंडल के ऊपर है और 2000 से 3000 किलो मेटर की मोटाइए में फैला हुआ यह गर्म गैसों से निर्मित है जो गैस से बना है यह गर्म गैसों से बना है लेकिन गैसों का घनत तो प्रकास मंडल के बाहर जाने पर करता है जो जो प्रकास मंडल के बाहर जाएगा तो घनत जो है वो क्या होता है बढ़ता जाता है अर्थात वर्मंडल में प्रकास मंडल के पेच्छा गैसों गनत कम लेकिन ताप अधिक होता है तो यहां पे भी आप लोग को कही चीज़े पढ़ने को मिलेगा जैसे आपने आगे पढ़ा होगा कि वर्मंडल में गैसों की उड़ते प्रवा को इस क्ली कहते हैं श्विप क्ली कहते हैं मतलब वर्मंडल में जो गैस के उड़ते प्रवा है जो वर्मंडल में गैसों की जो प्रवा उड़ते हैं उन्हें श्विप क्याते हैं इसे अंग्रेजी में श्विप क्याते हैं यह स्विप क्याते हैं जो कोरोना तक पहुच जाती हैं कभी कभी इस मंडल में तीवर गहंता का प्रखास उत्पन्न होता है जिसे सार जोहार कहते हैं यहीं पर नाम से जानते हैं क्या क्योंते हैं उसे जोहार जो खोती है सौर जौला जो होती है उसमें यक्स्त था गामा किर्णे निकलती है इसमें पदार्थ का और सुतन आठ सो किलोमेटर प्रती से केंड की दर्से बाहर की तरफ फेका जाता है और वन मंडल का प्राराम प्रकास मंडल की उपरी परस्य होता है जहां पे रडात्मक हैड्रोजन कम हो जाते हैं कि आई यहां से कुछ बाते बता हैं जो यह सौर जो आई इसको परले स्कीन सोट इसका ले लेजिएगा ताकि आप थोड़ा साफ हो जाए डिस्प्ले ताकि और अच्छा समझ में आए ले लिए अपने देखें यहां पर जो सौर जौला निकलती है यहां से क्य प्थिवी के कच्छा के पास पहुशती है तो फिर वहां पहुचने के बाद यह हमारी पिथिवी के पास पहुशती है जैसे हमारी पिथिवी हो गई रोरा बोला बोरियालिस कहते हैं यह पूरा लाहे है जबकि दच्छण में जो आता है उसे बोला आश्टिलिस कहते हैं जो दच्छनी तरफ जाता है औरोरा आस्ट्रेलिश कहते हैं देखे जब यह सोर जो आला आती है यहां पर टकराती है मतलब टकराती नहीं इसके उपर एक अभी बताएंगे जाम लोग प्रिथवी पढ़ाएंगे इसके चाओ तरफ एक महिनेटी 400 किलमेटर घेरा होता है यहा मतलब के तरफ जाती है उसे औरोरा अस्टेलीश कहते हैं यह चमक पच्छतर से जो चमक होती है इसकी यह पच्छतर से लेकर 600 कि 2500 कि rebound की उचाई तक दिखाई देती है जैसे आपने पढ़ावाब होगा कि श्या मेने कि दिन होती है और छह मेने के रात होती है तो बाग के लोग कैसे देखते हैं इसका बड़ा काम यह कि उरियालिस और चॉष देख पाते हैं इसलिए आप सभी लोग इस नद त21 जानते रहेगा इसके इसके श्किन्सॉट ले लीजेगा अब हम लोग पढ़ना को नाम कुछ दिन पहले आप लोगोने को ना के बारे में सुना होगा को नाशे भारत में पहली लागबंडी हुई लागडाउन हुआ ट्रेने वादित रही प्लेन वादित रहा बस से बंध हो गई तो आज उसी के के बारे में उसी से कुरोना को पढ़ेंगे कि उसके सायचित्र के नाम पर कुरोना जैसे वारज देखता है इसलिए उसका नाम कुरोना पढ़ा था चलिए सकी स्किन सॉट ले लिजेगा उसको विमलोग पढ़ लेते हैं ठीक है चलिए आपको दिखाई दे रहाँ होगा यहाँ पे करोना जिससे प्रभा मंडल कहते हैं इसे कोरोना को ही प्रभा मंडल के नाम से जाना जाता है यह जो सूर के वाई मंदल का सबसे बाहरी आवरण है जो वन मंदल की ऊपर पाजाता है इसका विस्तार कई मिलियन किलिमेटर तक पाजाता है बाहर की ओर यह छेड़ होकर आयन तसा इलेक्ट्रॉन की पौनों से परिवर्थित होता रहता है और जो सौर मंदल से होकर प्रभाइत होने वाली कि इस पवन को सौध पवन या सोलर विंड कहा जाता है कोरोना से लाल रंग की लप्टे चाप का निर्माड होता है यहां से लाल रंग की जो लप्टे होती है चाप की तरह उसी का निर्माण होता है कुरोना में प्रवेश करते हैं जिसे हम प्रामिनेंस कहते हैं इतना आप लोग को नहीं लिखना है तो चलिए यहां तक जो सूर के बारे में था वो हमने आपको बता दिया समझा दिया कुछ महत्यपुड तथ्य हैं जो अगर आप करोण किलो मेटर 25,221 किलो मेटर हैं अगर हम देखा जाए पिटिवीज से मध्यम दोरी अगर बराबर देखा जाए इकवल दोरी कितनी है तो 14,9 किलो मेटर अगर देखा जाए तो 14,7 2014 किलो मेटर है अगर प्रितिवी का प्रकास सूर का प्रकास पिस्तवी तक 500 सेकेंड में पहुषता है कितने में 500 सेकेंड अर्था आठ मिनिट 16 सेकेंड कहीं 18 सेकेंड मिल जाता है कहीं 14 सेकेंड मिल जाता है तो लगभग यह 500 सेकेंड में पहुसता है यह सूर को खोखला कर दिया जाए उसमें 13 लाग प्रित्वियां समा सकती है सूर के जो सता कता आप मांच 6000 डिग्री सल्शियस होता है यह आपको दिखा दिये सूर की आज जो है वह पांच बिलियन वर्स है सूर का जो परिक्रमन काल है वह 25 क्रोन वर्स है ठीक अब जैसे प्रकास वर्स देखें सूर की जो चाल है अगर सूर की प्रकास की चाल तो अगर खाटे 5 कर दिया, तो kilometer 30 सेकंड हो गया, अगर इसे meter 25 सेकंड करना है, तो 3 गुड़े 10 घाटे 8, meter 30 सेकंड हो जाएगा, यह प्रकास की चाल हो जाएगा, अगर एक प्रकास वर्स पूछा जाए, इसकी skin shot ले जो पहले, जिकते लोग लाइब देख रहे हैं, वीडियो को, वैस यार-पांस- गुड़े- 10 घातए- 13 किलूमेटर बराबर एक प्रकासवर्स होता है। जबकी 1-2-3 लाइट-ियर ने प्रकासवर्स के बराबर होता है तो ये झाल सारी ने आह judging परिछाओं में 20的時候 में पूछा जाता है इसलिए इस तत्थो को अगर आप चानते रहेंगे तो भुष में या से कभी न गलती होगी न भुष में कभी कोई दिक्कत होगी न कभी कोई समस्या होगी और आपके मन में अगर कोई प्रशना आ रहा हो कोई सवाल आ रहा हो तो आप कमेंड करके पूछ सकते हैं आज हम पूछा जाए सूर की कुल आयू। स barking Sutle लिजेगा ताकि हम आज़े सकी कि लिए सभी लोग जो लोग भी वी पेटे क्लास के मेंबर हैं सभी सкі सिंसोट ले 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 देहिए जैसे पूछा जाए स्थी कूल आयू से क्वहसे चैश्या अगर फुरके की पूछा जया है नो कि दस अरब वर्ष है अरब वर्ष है अगर वर्तमान पूछा जाए तो चार दस मलो शाथ अरब वर्ष है शुर पर उर्जा कैसे आती है नापके सलेन के दोरा सौर कलंग कितने सेमें अंतराल पर आता है सौर कलंग तो याद रखेगा जो सौर कलंग होता है यह जो सौर कलंग आप देख रहे हैं यह कितने अंतराल पर आता है तो 11.1 अर्थाद लगब कहीं कहीं 12 वर्ज भी आपको मिल जाता है मंदाकनी से केंद्र की दूरी कितनी है मंदाकनी से सूर के केंद्र की दूरी अगर आपको जानना हो तो वह है 32,000 प्रकासवर्स सौर्जवाला कहां से प्रकाथ होता है सौर्जवाला जो होता है वो कहां से प्रकाथ होता है वो कुर्मोश प्रकाथ से होता है सौर्जवाला कहां से होता है वन मंदल से या कुर्मोश प्रकाथ से होता है विस्वर तरीखी सौर परिक्रमण कितना होता सूर का 25.8 दिन होता है सौर कलंक का तापमान एक प्रष्णा आता है यहां फोटोँस्पैण से जुड़े वही उन बहुत महत्यपुन तत्यों को पढ़े लिया घाई जो प्रिठिवि से जुड़े हुए तक बार बार पूछे जाते हैं यदि फिर भी आपके मन में कोई प्राश्थ नहींट को नहीं आ रहा होगा योगी जो मेन्हात्रपौन प्राष्ण थे वहां से एक बार आप उससे देख लिजेगा ताकि पढ़ने के बाद जब आप प्रश्णों का उत्तर देंगे तो वहां से आपको कोई समस्या ना होने पढ़े और इस वीडियो पे आप अंध तक बने रहें जाप आज हम लोगों ने सौर मंडल में केवल सूर को पढ़ा और सूर से जड़े हुए महत्पुन तथ्यों को पढ़ा और ये समान दिन की भगोल विश्वगोल में एक महत्पुन तथ्यों में शेख है जो अमने इंसियाटी के अगर टेलिग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो सभी क्लास के नोटिफिकेशन आपको टेलिग्राम पे मिलेगी जहां पे दुर्गे सर्च करके इलनी पे दुर्गे से जुड़ सकते हैं और ऑनलिंग क्लास के लिए 630-634-367 पर वाट्सेप करके आप ऑनलिंग क्लास, सूर के बाद कौन सा तारा है इसका जबाद कविंड वाक्स में दीजिएगा इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सूर के साथ के आठ ग्रह जिसे मिलाकर हमारा सौर मंडल होता है जिसे हम सौर मंडल कहते हैं इसके साथ आप सभी साथियों को बहुत-बहुत धन्यवाद अगर झाल